हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम बात करेंगे अध्यात्म के विषय में। आज है संडे और आज मैं आपके लेके आया हूँ अध्यात्म के विषय। आज अपन बात करेंगे कि धर्मराज युधिष्ठिर दुर्योधन से जुए में क्यों हारे। uddhav geeta में shree krishna कहते हैं कि दो कारण से धर्मराज युधिष्ठिर दुर्योधन से जुए में हारे। shree krishna के सखा उद्धव shree krishna से पूछते हैं कि प्रभु, जब धर्मराज युधिष्ठिर बड़ी सभा में सब कुछ हार रहे थे और वो आपके इतने प्रिय थे, सारा सब कुछ धन वैभव सब कुछ हार गए थे, यहां तक कि dropadi को भी दांव पे लगा दिया, और एक समय ऐसा भी आया जब dropadi को बाल पकड़कर भरी सभा में लाया गया, तब आप कहां थे? आप उस वक्त भी तो आ सकते थे ना, आप क्यों नहीं आए और आपने पांडवों की सहायता क्यों नहीं की प्रभु? तो भगवान shree krishna अपने सखा उद्धव से कहते हैं कि दुर्योधन जुए में इस वजह से जीता क्योंकि दुर्योधन के पास विवेक था। तो सखा उद्धव कहते हैं कि विवेक, दुर्योधन के पास विवेक कैसे था? तो shree krishna कहते हैं कि दुर्योधन के पास धन वैभव सारा सब कुछ था, लेकिन उसके पास विवेक न था। लेकिन उसने अपने विवेक का इस्तेमाल किया। कैसे किया? उसने सभा में कहा कि मेरी तरफ से mama shakuni पासे फेंकेंगे। देखिए, उसकी जगह उन्होंने विवेक का इस्तेमाल किया। क्यों? क्योंकि दुर्योधन को पता था कि मैं धर्मराज युधिष्ठिर से नहीं जीत पाऊंगा। तो धर्मराज युधिष्ठिर चाहते तो वो भी, अगर उनके पास विवेक होता तो वो भी कहते कि मेरी तरफ से shree krishna पासे फेंकेंगे, shree krishna खेल खेलेंगे। तो, तो आपको पता होगा, अगर जब मैं और shakuni दोनों खेलते तो कौन जीतता। यहां धर्मराज युधिष्ठिर ने अपना विवेक का इस्तेमाल नहीं किया। सेकंड, वो कहते हैं कि विवेक का इस्तेमाल तो नहीं किया, साथ में धर्मराज युधिष्ठिर ने मुझे यह भी कहा कि जब तक मैं ना बुलाऊं उस सभा में आप ना आना। मतलब मैं बाहर सभा के बाहर खड़ा इंतजार कर रहा था कि कब धर्मराज युधिष्ठिर मुझे आवाज दे और कब मैं उनकी सहायता के लिए अंदर जाऊं, लेकिन वो अपना धन वैभव जो में सारे हारते गए, लेकिन एक बार भी मुझको आवाज न लगाई।
उनको ये एहसास था कि मैं हम shree krishna के सामने कैसे जुए खेलेंगे। मेरे से छुपकर वो जुए खेल रहे थे, लेकिन वो संकट की घड़ी में तो मुझे बुला सकते थे, लेकिन उन्होंने मुझे आवाज न लगाई। यहां तक कि dropadi को भी बाल पकड़कर सभा में लाया, लाया गया। dropadi ने सभी से सहायता मांगी, pitamah bhishma से, guru dronacharya से, महात्मा विदुर से, कहीं से भी सहायता न मिली dropadi. और अंत में dropadi ने मुझे पुकारा और क्या हुआ, मैं गया और dropadi की रक्षा की। अगर पांडव मुझे पहले भी बुलाते तो मैं जा सकता था, लेकिन पांडवों ने मुझे बुलाया नहीं। इस प्रकार shree krishna कहते हैं कि इंसान अपने कर्मों का फल इस संसार में जरूर भोगता है। और uddhav geeta में भगवान ने दो कारण बताए, इन दो कारणों से धर्मराज युधिष्ठिर दुर्योधन से जुए में हारे। इसी के साथ आज यही मेरा वीडियो पसंद आया आपको लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और अध्यात्म से जुड़े विषय ऐसे ही वीडियो मैं आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा।